लोक्षभा में आज 128 बा संभिधान संसोधन बिल यानि किनारी शक्ती वंदन विधयक पेश किया गया है। यहां प्रदान मंतरी नरेंदर मोधी कैबिनेट ने महिला आरक्षन बिल पर अपनी मोहर लगा दी है। यह बिल 27 सालों से अटका हुआ था। इस बिल के पास होने से उत्राखंड समीत देश भर में महिलाओं को देश सिबा करने का मौका मिलेगा। बीजेपी महिला प्रदेश अध्यक्ष आसा नौटियाल का कैना है कि बीजेपी ने हमेशा मातर शक्ती के उत्थार में कान किया है। बहीं प्रदेश की धामी सरकार ने नौकरियों में 30 फीजदी खशेतिज आरक्षन महिलाओं के लिए दिया है। उन्होंने महिला आरक्षन बिल पर खोशी जाहर करती हुई प्रदार मंतरी नरेंदर मोधी को धन्यवाद किया है। देहरादून से अब निश्गुप्ता की रिपोर्ट। भी दीद्राइउ में अब ओर अभी धामी सरकार ने सरकारी नोकरियों में 30% हैथा आरक्षन महिलाओं के लिए और अभी मोधी जी पूरे देश में विधान सब्सक्राइब और लोग सब्सक्राइब के लिए जिस आरक्षण की अभी कैबिनेट ने मोहर लगाई है